Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी जो है सुबह का टाइम है, मैं सुबह आई हूँ छत पर और यहाँ पे छत पे मैं देख रही थी ये जो गुलाब के मेरे जो फूल थे ये बिल्कुल सूख रहे हैं, शायद पाले की वजह से होगा या पता नहीं किस वजह से, और खिल रहे हैं लेकिन सारे सूख रहे हैं। और ये अभी कल परसों ही खिला था और आज जो है सारा जो है सूख गया है, ठंड की वजह से ही हो रहा है शायद। तो ये वाले में दो उगे थे और एक वो येलो वाला था, उसमें एक और आ रहा है। तो इनको या तो मैं शेड के नीचे रखूँगी जिससे कि ऊपर से इसमें पाला ना पड़े, क्योंकि गीले हो रखे थे। और सर्दी इतनी है कि हर कोई अब जो है परेशान हो रहा है, पेड़ पौधे हो, इंसान हो, कोई भी है, ठंडी इतनी ज़्यादा हो रही है। और उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे नीचे और मैं कर रही हूँ सफाई का काम। और धूप आ गई तो थोड़ी सी राहत मिल गई। और आज इतनी ज़्यादा ठंड लगी सुबह कि मैंने शॉल निकाल लिया ओढ़ने के लिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड हो रही थी कि स्वेटर में तो रुकी नहीं रही थी। तो फिर मैंने शॉल ले लिया। और बाहर पे जैसे मैं काम कर रही हूँ तो बाहर तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, घर के अंदर फिर भी ठीक ठीक रहता है, लेकिन बाहर तो एकदम से बहुत हवा लगती है। तो शॉल लेकर मैंने झाड़ू बाहर तो मार ली थी, फिर अंदर नहीं हो रही थी क्योंकि शॉल को लेकर काम नहीं होता है, बार बार शॉल ही संभालने में लगे रहते हैं। तो फिर मैंने बोला कि चलो अंदर इतना ज़्यादा ठंड नहीं थी, अंदर ठीक है क्योंकि बंद है सारा अंदर से। तो शॉल उतार के रख दिया था। और अब मैं यहाँ पे बरामदे में लगा रही हूँ झाड़ू। और यश और उसके पापा सो रहे हैं आज और अभी तक नहीं उठे हैं वो, तो मेरा काम जो है सारा निमट जाएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि यश को मैंने सुबह ही जो है वो जल्दी उठ गया था तो मैंने उसको दूध पिला दिया था, तो फिर वो दोबारा सो गया, तो अब थोड़ी देर बाद ही उठेगा, वो इतनी जल्दी नहीं उठेगा। तो बाहर हो गई थी झाड़ू और बरामदे में हो गई थी और मम्मी वाले रूम में भी मैंने कर दी है झाड़ू। और अब शुरू हो गया है पोछे का काम। तो यहाँ पे बाहर मैं आंगन में लगा रही हूँ पोछा। और कल बारिश हुई थी तो उसकी वजह से बहुत सारी मिट्टी मिट्टी हो गई थी यहाँ पे, और मिट्टी के वजह से बार बार मैं पोछे को निचोड़ निचोड़ के लगा रही थी। और आज थोड़ा सा गीला पोछा भी लगा रही हूँ क्योंकि सूखा सूखा जो है फिर मिट्टी साफ़ नहीं होती है, तो थोड़ा गीला गीला लगा रही हूँ क्योंकि धूप आ रही है तो सूख जाएगा। पहले मैंने सोचा था कि धो देती हूँ, पर फिर हिम्मत नहीं हुई ठंड में पानी का काम करने की, तो फिर सूखने में भी ज़्यादा टाइम लग जाता है कि अगर हम धो दे तो सूखने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो फिर मैंने गीला गीला पोछा ही लगा दिया, मैंने बोला थोड़ी देर में सूख जाएगा और धूप आ गई थी तो सूख जाएगा आराम से। और वहाँ पे पोछा लगाने के बाद मैं बरामदे में आ गई हूँ, यहाँ पे लगा दूँगी पोछा। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा फ़ैन ऑन कर देती हूँ क्योंकि आजकल बहुत टाइम लग जाता है पोछा सूखने में, और ठंडा इतना ज़्यादा हो गया है कि बस। और मेरा एक हाथ जो है बिल्कुल ऐसा सुन्न हो रहा है बिल्कुल कि उससे काम ही नहीं हो रहा है। पानी में मैंने ठंडे पानी में थोड़ा सा काम करा था, उसकी वजह से एकदम सुन्न हो गया है।
और वरांडे में हो गया था पोछा, उसके बाद मम्मी वाले रूम में कर दूँगी पोछा और इस वाले रूम में तो एकदम सामने से धूप आ जाती है तो सुबह के टाइम पे बहुत अच्छा लगता है। तो थोड़ी देर सुबह के टाइम पे मैं यहीं वाले रूम में बैठ जाती हूँ धूप सेकने के लिए, क्योंकि यहाँ पे यह है कि धूप आती है पर हवा नहीं आती है क्योंकि शीशे लगे हुए हैं खिड़कियों में। तो पोछे का काम हो गया था, उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ी देर बैठ गई थी क्योंकि मम्मी नहा रही थी। फिर मम्मी नहा के आएगी तो फिर मैं जाऊँगी नहाने के लिए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नोट कर रही थी अपनी डायरी, जो मेरा जो बिजनेस है डायपर का, उसके लिए जो है नोट कर रही थी ऑर्डर वगैरह।
Good morning Yashu, good morning, good morning बोलो। गुड मॉर्निंग मम्मा बोलो। गुड मॉर्निंग मम्मा। हो गई नीनू पूरी? नीनू पूरी होगी? कैसी नीनू आई है बताओ? अच्छी आई? अच्छी नीनू आई? नहीं आई अच्छी नीनू? अच्छा इधर तो देखो, देखो इधर तो देखो। हाँ अब बताओ कि ऐसी नीनू आई है आपको? अच्छी नीनू आई? फिर से आ रही नीनू? फिर से नीनू आ रही है आपको? अच्छा बताओ आज कहाँ चलोगे आप घूमने? हैं यशु? इधर आओ, इधर आओ, देखो सो रहे ये लोग तो उठ ही नहीं रहे। उठ जाओ बेटा, आप उठोगे तभी आपके पापा भी उठेंगे, वरना सब सोते रहेंगे, काम ऐसे ही पड़ा रहेगा। उठ जाओ, अपने पापा को भी उठा दो। हैं यशु? दोनों आलसी हो रहे हैं, कोई नहीं उठ रहा है, कोई भी नहीं उठ रहा है। यशु ऐसे ही रो, फिर पापा उठ जाएंगे आपको देख के। आ जाओ। नींद आ रही है यशु को तो फिर से।
उसकी पजामी नीचे कर दो, ठंड लग जाएगी, हवा लग जाएगी। हेलो, और टाइम हो रहा है, कितना हो रहा है टाइम? पौने बारह, पौने बारह बजे गए हैं। अभी तक नाश्ता निपटा है बस। और ये वाला रूम तो ऐसी की ऐसी हो रखा है, अभी इस वाले रूम को साफ करना है। और पौने बारह बज गए और अभी तक इस वाले रूम की सफाई नहीं हुई। सुबह ही उठ के मैंने बाहर का तो सब कुछ साफ कर दिया था, झाड़ू पोछा हो गया था और कपड़े भी मैंने धो दिए और कपड़े अभी ऊपर डाल के भी आ गई हूँ। और अभी देखते हैं कहीं जाने का मन कर रहा है आज। एक मिनट इसको ठीक कर देती, थोड़ा ऊपर हो रहा। हाँ और कहीं जाने की सोची है कि कहीं घूमने चलते हैं, बहुत दिन हो गए कहीं गए भी नहीं है और यश को भी लेकर नहीं गए हैं, तो देखते हैं कहाँ जाए कहाँ ना जाए। सबसे ज़्यादा कंफ्यूज इसी चीज़ को लेकर होता है कि कहाँ जाए कहाँ ना जाए। और दिन के खाने का भी करना है, या तो दिन का खाना बना के जाऊँगी या फिर खा के जाऊँगी या फिर पहले चले जाऊँगी, क्योंकि अभी बारह बज गए। अगर मैं बारह बजे अभी भी निकली और फिर अगर दो घंटे अगर लग गए या डेढ़ घंटा भी लग गया, फिर आते आते लेट हो जाएगी तो खाने का नहीं हो पाएगा। तो देखती हूँ खाना बना के जाऊँगी जिससे कि आके फिर आराम है। और बस यश लगा हुआ है अपने पापा के साथ कर रहा है मस्ती। और इसको जो है आज ये सुबह जल्दी उठ गया था और फिर सो गया था। यशु हेलो कर दो, हेलो कर दो।
Hi everybody, how are you? कैसे हैं आप लोग? सब बढ़िया?
हम्म, हम्म, ये सबको ऐसे ही कहते हैं, मजे में रहिए, मजे में रहिए, मजे में रहने कहाँ देता है कोई।
चलिए मजे में रहिए।
तो चलिए करती हूँ फिर थोड़ी देर में आप लोगों से बात, दिन के खाने की तैयारी कर लेती हूँ और देखती हूँ क्या बनाना है। मटर रखी हुई है, सोच रही हूँ आलू मटर की सब्जी बना दूँ, तो देखती हूँ, पूछती हूँ इनसे क्या खाना है क्या नहीं खाना है। तो चलिए मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी। और मैं आ गई हूँ किचन में, दिन के खाने की तैयारी कर रही हूँ। घूमने का बाद में देखेंगे, पहले खाना बना लेती हूँ क्योंकि टाइम हो रहा है बारह सवा बारह हो गए हैं और फिर लेट हो जाएगा अगर मैं कहीं गई तो। तो खाने में मैं बना रही हूँ मटर निकाल के रखी हुई है मैंने यहाँ पे, और मटर छिलूँगी, आलू मटर टमाटर की सब्जी बनाऊँगी। और आलू मटर टमाटर की सब्जी रस्से वाली तो बनाती हूँ मैं ज़्यादातर, लेकिन आज बनाऊँगी थोड़ी सी सूखी वाली, ड्राई ड्राई सी बनाऊँगी थोड़ी, मतलब लिक्विड नहीं रखूँगी, थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी सी जैसे बनती है बनाऊँगी। कुकर में ही बनाऊँगी। पहले मैंने सोचा था कढ़ाई में बनाती हूँ, लेकिन फिर मटर गलने में प्रॉब्लम होती है कढ़ाई में, टाइम ज़्यादा लगता है, और कुकर में झटपट बन जाएगी क्योंकि टाइम भी कम है। तो एक तो बनाऊँगी आलू मटर टमाटर की सूखी वाली सब्जी, एक तो ये बनाऊँगी, और ये हरी वाली मिर्चें रखी हुई है मेरे पास काफ़ी सारी, थोड़ी तो इसमें से एक दो खराब भी हो रखी है, उसको मैं कर दूंगी अलग। और इसको मैं बनाऊंगी भर के फ्राई कर दूंगी इसको, जैसे थोड़े मसाले डाल के फ्राई कर देते हैं वो, तो वो। और चावल नहीं बनेंगे यार, चावल बहुत दिन से खा रहे हैं, रोज जो है तीन चार दिन हो गए चावल चावल खाते हुए। तो आज बनेगी रोटी, तो रोटी बनेगी, आलू मटर टमाटर की सब्जी बनेगी और ये मिर्च फ्राई कर दूंगी। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं और जल्दी से बना देती हूँ मैं सब्जी।
तो यहाँ पर मैं अब मटर छील रही हूँ और मटर जो है तीन चार दिन हो गए थे इसको और मैंने कल ही देखा तो मैंने बोला चलो आज मटर ज़रूर जो है बना लेती हूँ क्योंकि सूख रही थी और सर्दियों में हो जाती है ऐसी। और जो वाइट वाइट होगी वो वाली मैं नहीं छीलूँगी क्योंकि फिर वो पक्की होती है तो फिर गलती भी नहीं है और उसका टेस्ट कसेला कसेला सा होता है। तो जो जो ठीक है वही मैं इसमें छाटूँगी और जो छोटी छोटी मीठी मीठी जो मटर होती है उसकी सब्ज़ी अच्छी बनती है और जो मोटी सफ़ेद सफ़ेद सी होती है थोड़ी पीली सी हो जाती है उससे सब्ज़ी में टेस्ट नहीं आता है। तो मटर छील ली थी मैंने और सारी तैयारी कर ली थी सब्ज़ी की। तो आलू भी काट लिए थे, मटर छील ली थी और टमाटर की ग्रेवी बना ली थी मैंने। तो अब छौंक दूँगी सब्ज़ी को। तो यहाँ पे मैंने तेल डाल दिया है और उसमें जीरा डाल दिया है और थोड़ा सा साबुत धनिया वो डाल दिया है और हींग डाल दी थी। और अब इसमें डाल दूँगी ये लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च मैंने चॉपर में चॉप कर दी थी, तो वो मैं इसमें डाल दूँगी और डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से भून लूँगी।
और ये वाली सब्ज़ी मुझे बहुत अच्छी लगती है और बहुत टाइम से बनाई भी नहीं, तो जब मेरे को लगा कि मटर है तो फिर आलू मटर की रसे वाली सब्ज़ी तो बहुत बार खा ली थी, लेकिन ये थोड़ी सूखी वाली नहीं बनाई थी काफ़ी टाइम से। तो यहाँ पे प्याज हो गई थी मेरी, उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए थे सूखे मसाले। सूखे मसाले में कुटा हुआ धनिया, हल्दी, नमक, मिर्च और थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ी सी रंग वाली जो मिर्च होती है कश्मीरी लाल मिर्च, वो डाल दी थी। और इसको अब मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी और भूनने के बाद मैंने इसमें डाल दी है टमाटर की ग्रेवी, जो मैंने टमाटर की ग्रेवी या प्यूरी जो मैंने बनाई थी मिक्सर में, तो वो डाल दी है। और तीन बड़े टमाटर लिए थे मैंने, वो मैं इसमें डाल दूँगी। और अब इसको अच्छी तरीके से मैं भून लूँगी जब तक कि ग्रेवी जो है तेल ना छोड़ दे। तो ग्रेवी ने छोड़ दिया था तेल, अच्छी तरह से पक गई थी वो, तो उसमें मैंने डाल दी है ये मटर जो मैंने छील के रखी थी। और अब इसमें डाल दूँगी आलू जो मैंने काट के रखे थे। वैसे सब्ज़ी कढ़ाई में भी बन जाती है, लेकिन मटर गलने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है और इसमें जो है दोनों चीज़ें आसानी से जल्दी से गल जाएगी और थोड़ा टाइम भी कम था तो मैं कुकर में बना रही हूँ, वैसे कढ़ाई में भी बन जाती है। और इसमें हल्का सा मैं डाल दूँगी पानी जिससे कि लगे ना नीचे। और थोड़ी सी बिल्कुल सूखी नहीं बनाऊँगी, थोड़ी सी जैसे बोलते हैं लबलबी लटपटी उस टाइप की बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने जो है कुकर बंद कर दिया है और दो सीटी में हो जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि आजकल आलू जल्दी गल जाते हैं। और सब्ज़ी जो है मेरी हो गई थी, मैंने गैस बंद करके दूसरी गैस में उसको शिफ्ट कर दिया था। और यहाँ पे कर रही हूँ मैं मिर्च की तैयारी। तो यहाँ पे मैं मिर्च को थोड़ा सा फ्राई कर दूँगी, अच्छा लगता है जैसे सब्ज़ी के साथ, सूखी सब्ज़ी है उसके साथ अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने मिर्च ले ली थी और मिर्च को जो है आ, काट लिया था, बीच में से पूरा आर पार कर लिया था। और एक नॉन स्टिक पैन में जो है मैंने तेल गरम कर दिया था और उसमें डाल दूँगी करीब आधा चम्मच में डाल दूँगी बेसन। और बेसन डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से भून लूँगी थोड़ा सा, जिससे कि गुठलियाँ ना रहे। और उसके बाद इसमें डाल दूँगी मसाले, सूखे मसाले में सिंपल डाल दूँगी सिर्फ नमक और हल्दी डाल दूँगी और थोड़ी सी डाल दूँगी इसमें कुटा हुआ धनिया और थोड़ा सा डाल दूँगी इसमें मैं अमचूर और थोड़ी सी डालूँगी सौंफ। सौंफ से जो पिसी हुई सौंफ होती है उसे बहुत अच्छा जो है फ्लेवर आता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद जो है और गैस को कर दूँगी कम, वरना एकदम से जल जाता है ये। और अब जो ये मैंने मिर्च काट के रखी थी वो मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी, जिससे कि मिर्च में अच्छी तरीके से मसाला कोट हो जाए। और इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा भुनना नहीं है, थोड़ी कच्ची कच्ची मिर्ची अच्छी लगती है। तो इसको मैं ढक दूँगी दो मिनट के लिए और दो मिनट के बाद मैं इसको चेक कर लूँगी। गैस को मैंने कर दिया है बंद और यहाँ पे जो है मिर्च मेरी लगभग हो गई है और इसको अभी थोड़े देर के लिए ऐसे ही ढक के मैं रख दूँगी। तो यहाँ पे मेरी सब्ज़ी भी हो गई थी, दो सीटी आ गई थी। अब मैं सब्ज़ी को चेक कर लूँगी। तो सब्ज़ी हो गई है मेरी रेडी और अब मैं इसको निकाल लूँगी एक बाउल में।
और अब जो है काम है मेरा सिर्फ रोटी सेकने का। और सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी निकाल ली है और सब्ज़ी हो गई है एकदम रेडी। और अगर आप लोग बनाते हो ऐसी सब्ज़ी तो इसी तरीके से बनाना जैसे मैंने बनाई है, और अगर नहीं बनाते हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। बहुत ईजी और सिंपल रेसिपी है और बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। और मिर्च भी हो गई है मेरी रेडी। और मिर्च भी बहुत अच्छी लगती है ये वाली, जैसे दाल चावल हो, सब्ज़ी हो, कुछ भी चीज़ हो उसके साथ बहुत अच्छी लगती है मिर्च। तो रोटी मैंने सेक ली थी और खाना निकाल लिया है, मूली काट ली थी और मिर्च है हरी वाली और आलू मटर की सूखी सब्ज़ी है और रोटी है। तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए। और कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताना, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर।